आज हम बनाएँगे बहुत ही अच्छे पेड़े, जो बिना खोए के और बिना ही मिल्क पाउडर के। बहुत ही टेस्टी, मुँह में घुल जाने वाले। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया हुआ है और कितने सॉफ्ट। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं।
Hello friends, welcome to my kitchen. Teena kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज हम बनाएँगे मुँह में घुल जाने वाली बिना शुगर के और बहुत ही टेस्टी स्वीट्स। तो सबसे पहले हम लेंगे आधा कप पनीर। मैंने यहाँ घर पर ही निकाला है फ्रेश, आप मार्केट का भी ले सकते हैं, छेना भी ले सकते हैं। आधा कप, आधा कप लेंगे ताज़ा नारियल। इसके मैंने बारीक बारीक टुकड़े कर लिए हैं और इसके जो पीछे का ब्लैक हिस्सा रहता है वो मैंने निकाल दिया है। सबसे पहले हम मिक्सी के जार में coconut डालेंगे। coconut डालने के बाद इसे हमें ग्राइंड करना है। ये देखिए, नारियल को मैंने यहाँ ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम पनीर। पनीर को भी इसमें डाल के हमें एक बार चला लेना है ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। एक बार इसे हम घुमा लेते हैं। मैंने यहाँ एक बार इसे चला लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच फ्रेश मलाई। मलाई डालने के बाद अब इसमें डालना है हमें आधा कप दूध। आधा कप दूध डालने के बाद अच्छे से एक बार हम स्पून से इसे मिक्स कर लेते हैं। स्पून से मिक्स करने के बाद हल्का इसे चला लेते हैं, इसका एक पेस्ट रेडी हो जाएगा। कितना अच्छा क्रीमी पेस्ट रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, अब हम गैस पर लेंगे मोटे तले की कढ़ाई। इसमें मैंने टू टेबलस्पून देसी घी लिया है। मैंने यहाँ गाय का घी लिया है, इसलिए येलो कलर का है। घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। आधा कप डालेंगे बेसन। बेसन डालने के बाद हमें अच्छे से इसे भूनना है और घी की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर कम लग रहा हो तो हम बाद में भी इसमें डाल सकते हैं। बेसन हमारा इस तरह से थोड़ा गीला रहना चाहिए। घी हमारा इतना होना चाहिए कि बेसन थोड़ा गीला गीला दिखे। ये देखिए कितने अच्छे से भुन गया है बेसन, बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। इसी स्टेज पर हम डाल देंगे जो मिक्सचर हमने रेडी किया है पेस्ट, वो डालने के बाद कंटिन्यू चलाएँगे और गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। इसे हमें कंटिन्यू चलाना है जब तक कि अच्छे से ये कुक नहीं हो जाता और थिक नहीं हो जाता। ये देखिए अच्छे से मैंने इसे चला लिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालना है हमें थ्री फोर्थ कप गुड़। गुड़ को बिल्कुल बारीक काट के डालना है या फिर कद्दूकस करके, ताकि गुड़ अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए।
इसे हमें अच्छे से कंटिन्यू मिक्स करते हुए लो मीडियम फ्लेम पर चलाना है। ये देखिए कितने अच्छे से मिक्सचर हमारा बनकर रेडी हो गया है और कढ़ाई भी चारों तरफ से छोड़ दिया है। कढ़ाई हमारी मोटे तले की होनी चाहिए। अब हम नीचे उतार के ठंडा करेंगे। मैंने इसे प्लेट में डाल दिया है। इसे हम अच्छे से हाथ से दबाते हुए, पलटते हुए ठंडा कर लेते हैं। मिक्सचर हमारा ठंडा हो गया है। आधा चम्मच इलायची का पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके हम पेड़े बनाएंगे। मैंने यहाँ सिलिकॉन का मोल्ड लिया है, आप हाथ से भी बना सकते हैं, कोई ढक्कन से या कोई रिंग से वैसे भी बना सकते हैं। मैं यहाँ मोल्ड में बना रही हूँ एक ही साइज के बनाने के लिए। अच्छे से दबा के भर लेंगे और निकाल लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से पेड़े हमारे बन गए हैं। इसके बीच में हम हल्का सा अंगूठे का शेप दे देंगे। इसी तरह से हम सभी पेड़े बनाकर रेडी कर लेंगे। इसके ऊपर मैंने थोड़ी काली इलायची के दाने डाल दिए हैं, जो बड़ी इलायची रहती है उसके दाने डाल दिए हैं। बहुत टेस्टी बनते हैं, बहुत ही अच्छे झटपट बनते हैं। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करना न भूलें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर रेसिपीज के लिए। हम जल्द एक न्यू रेसिपी के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।